Console dot log total. मेरा नहीं ख्याल ये वर्क करेगा, लेकिन देख लेते हैं, कोई इशू नहीं। सही है, not a number, not a number.
Number
Array, array में सारे स्ट्रिंग रखे हुए हैं, किस किस को करेंगे, किस किस को करेंगे? हाँ, लूप लगेगा। ठीक है, ये हमारे पास सॉल्यूशन है। For this var i is equal to zero, i should be less than, i should be less than split split nums dot length i plus plus, console dot log split nums i। ठीक है, थ्री टाइम्स उसने हमें सिक्स बता दिया, बिल्कुल सही बताया, क्योंकि ये जो अगर एक वैल्यू आपकी जावास्क्रिप्ट में कंसोल में दो दफा आ रही हो तो वो राइट पे थ्री बताता है या टू बताता है, उतने नंबर बताता है कि इतनी दफा आ रही है। ठीक है, ओके। एक, हाँ, क्या नहीं समझ आया? आखिरी वाली लाइन नहीं समझ आई? ओके, मैंने एक लूप चलाया है जिसमें i is equal to zero, और वो कहाँ तक चलेगा? जो हमारी एरे है स्प्लिट नम्स की, उसकी लेंथ तक चलेगा। ठीक है, i plus plus हर बार एक आइटरेशन होगी। इतना क्लियर है? एरे में अगर हमें कोई इंडेक्स निकालना हो तो एरे का साइन और उसमें इंडेक्स। आई में हमें, क्योंकि हमारे पास तीन आइटम्स हैं तो जीरो वन टू चलेगा, सही है। तो इस तरह आई लिखा तो उसने तीन दफा हमें छह ला के दे दिया।
सर इसी को नंबर में इसी को नंबर
हाँ, करेंगे करेंगे। ओके, मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल बना लिया, var count is equal to zero. ठीक है, count is equal to zero, count is equal to count plus number, और इसमें रख देंगे स्प्लिट नम्स आई। जबरदस्त, सही है। Console dot log count, save किया, हमारा एक किस्म का मेन काम हो गया।
यस, लेंथ भी मिल गई। और एरे को सबसे पहले जो नंबर्स की एरे आई उसको हमने तोड़ा, किसमें, स्ट्रिंग में तोड़ा, और फिर उसको एरे में कन्वर्ट करा, फिर एरे पे लूपिंग करके हमने उसको आ, एक वेरिएबल के जरिए उसको ऐड करा। ठीक है, तो ये आपकी एक्चुअल programming ये होती है कि आप उसमें सोच कैसे रहे हो, आप उसको टैकल कैसे कर रहे हो। एल्गोरिथम लिखना इसे कहते हैं, किसी चीज का एल्गोरिथम लिखना इसको कहते हैं। ठीक है, ओके। अब मैंने बोला if, direct कर देते हैं,
नहीं लगाना।
console dot log count divided by num input length. सही है, सेव किया,
सर वैसे इफ क्यों लगा रहे थे आप?
सही है। मैं बोल रहा था कि अगर काउंट वो इफ उस सूरत में लगता अगर हम फंक्शनल फंक्शन फंक्शन के तौर पर काम करते तो सही है। सिक्स थ्री एटीन, सही है। आगे बताओ, ट्रिपल सिक्स का हमारे पास सिक्स आंसर है, सही है।
ये हम तो
ट्रिपल सिक्स का लास्ट में देखो सिक्स आंसर है, हमारा आंसर बिल्कुल सही है। One two three four five डाल के देख लेते हैं, हमारे पास थ्री आना चाहिए, सही है। मैं यहाँ गया ऊपर और यहाँ पर लिखा, इसको कॉपी करके इसको भी रहने देते हैं, नीचे आ जाते हैं दोबारा, one two three four five, सही है। सेव किया, बिल्कुल सही है, क्लियर। हाँ हो गया सबका। First fifteen days of the month कैसे पता चलेगा? डेट मेथड से। सबको क्लियर है?
जैसे
First fifteen days of the month,
ये लिखा हुआ कैसे?
हाँ ये बोला है that show the method first fifteen days of. इसको आप यूजर इनपुट दोगे कोई डे किसमें से एक से लेकर तीस तक, अगर greater than is equal to fifteen sixteen है,
तो if else से भी कर सकते हैं, if else से भी कर सकते हैं।
If else से ही करेंगे, if else से ही करेंगे। अगर ग्रेटर देन फिफ्टीन है तो वही बोल दे कि last days of the month, वरना fifteen days of the month. Clear है, हो जाएगा।
सबसे डेट चेक करनी है।
डेट भी चेक नहीं करने की जरूरत, आप यूजर से एक इनपुट दोगे,
तीन से कम है तो ये दिखा दो।
हाँ बस। या चलो फिर ऐसा कर लो, यूजर से आ, कोई डेट ले लो, वो यूजर इनपुट से लेंगे, लेकिन इनपुट से लेंगे, आप प्रॉम्प्ट में डेट नहीं ले सकते, ठीक है। सपोज करो कोई वेरिएबल बना दिया और उसमें से आपने गेट डेट निकाल ली, कैसे? ऐसे, न्यू डेट, आज सत्रह है, डॉट गेट डेट, आगे सत्रह। अगर ये पंद्रह से ज्यादा है तो last days of the month, वरना starting days of the month.
Sir form में डेट नहीं ले सकते।
हाँ, प्रॉम्प्ट हम यूज नहीं करेंगे, हम वो यूज करेंगे document H T M L use करेंगे। ये रिजेक्ट से होगा, सही है, इसके लिए आपको रेगुलर एक्सप्रेशन चाहिए। ये वाला सवाल हो गया सबका, डाइस जनरेट हो गया,
मैथ्स से
मैथ डॉट फ्लोर से होगा। ये वैल्यू, ये वाला सबको समझ आया ये क्या हो रहा है?
सर उसने लिखा हुआ है, जहाँ फ्लोर लिखा है फ्लोर का रहा।
बस ये करना है और कुछ नहीं करना था। ओके चलो यहाँ पर आते हैं जरा। ये क्या कह रहा है कि भाई हमारे पास कितने चैप्टर्स हो गए? हमारे पास हो गए,
टेस्ट लेना, टेस्ट लेना
हाँ मैं उसी की तैयारी से तो आया था।
स्टेट
<laughs>
तो सरप्राइज टेस्ट लगा।
स्टेटमेंट नहीं होता।
हम्म स्विच स्टेटमेंट तो अभी रहते हैं। अच्छा, हमने फंक्शंस पढ़ने के बाद हमने वो होवर भी करा था, सही है, होवर भी करा था और हमने कमेंटिंग भी ये बता रहा है, सही है। चलो कुछ नया पढ़ते हैं।
टेस्ट लेना
हाँ जनवरी में नहीं भाई, <laughs> टेस्ट साफ कर लेंगे थोड़ी देर पहले, अभी सवा आठ बजे।
नए नए साल
नहीं, टेस्ट अगले हफ्ते ले रहे हैं, कुछ पढ़ा नहीं है मिड अभी तक। कल भी जो क्लास एलिमेंट आता हुआ है
चलो ठीक है, अभी देखते हैं क्या करना है।
नेक्स्ट वीक
मैं यहाँ पे बना रहा हूँ एक डिव। ये हमारा कौन सा चैप्टर कहलाएगा? ये हमारा कहलाएगा रीडिंग फील्ड वैल्यूज, सही है, chapter number forty nine.
Dot value
sir topic तो बता ये इवेंट फील्ड्स क्या है?
हाँ, Events link,
field
events field पर आ जाते हैं।
इसमें आपको ये ये बता रहा है कि जावास्क्रिप्ट से स्टाइलिंग कैसे करेंगे। वो मौका मिला तो हम करेंगे, वरना जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है वरना।
रिएक्ट से करेंगे।
नहीं नहीं, हाँ रिएक्ट में अपनी करेंगे, लेकिन जैसे नॉर्मल कर रहे होते हैं ना सी एस एस से, बूटस्ट्रैप से, वैसे ही करेंगे। और बाकी ये कुछ चीजें बता रहा है, फोकस वगैरह और ब्लर वगैरह, ये बहुत ज्यादा यूज होने वाली चीजें नहीं है, ठीक है। रीडिंग फील्ड वैल्यूज, ये आपका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि प्रॉम्प्ट अब हम यूज नहीं करेंगे कभी भी, सही है। प्रॉम्प्ट अब कभी भी यूज नहीं करेंगे। मैंने यहाँ पे बना दिया एक डिव और उसमें बना दिया एक लेबल। लेबल मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैंने बना दिया नेम और एक बना दिया इनपुट, सही है। Type text, place holder, enter your name, सही है। और आईडी दे दी मैंने इसको नेम, और आईडी जो होगी वही फॉर्म में आएगी, ठीक, सही है। इतना इनफ है अभी के लिए। आईडी को मैंने कॉपी कर लिया, सेव कॉपी, और मैं आ गया इधर var input E L is equal to document, आगे बोलो
Dot get element by I D.
Get element by I D. आपको जावास्क्रिप्ट का, जावास्क्रिप्ट से एलिमेंट गेट करना है किसका, एच टी एम एल का। उसके लिए ये आपके पास मेथड है get element by I D, ठीक है। और यहाँ आपको बताना पड़ेगा कि उसकी क्या आईडी है। हमारे पास इनपुट की क्या आईडी है, name.
Name
हाँ समझ आ रहा है, मैंने यहाँ लिख दिया name, console dot log input E L,
पूरा नेम
सही है,
टैग इसकी आईडी
यस। लेकिन ये हमारे काम का नहीं है, ठीक है, ओके। मैं चाह रहा हूं इसका, इसकी जो वैल्यू है वो हासिल करनी है। एक बटन भी बना लेते हैं, किधर किधर नहीं लगा हुआ बटन, सबमिट,
फॉर्म के टैग के अंदर आता है, फॉर्म के टैग के अंदर आता है।
हाँ यस, लेकिन फॉर्म का टैग यूज नहीं करेंगे, यूज नहीं करेंगे, सही है। मैंने आपको इवेंट्स पढ़ाए हैं, एक हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट होता है ऑन क्लिक, ऑन क्लिक, ठीक है। मैंने यहाँ पे फंक्शन बनाया, फंक्शन हम पढ़ चुके हैं, function submit data is equal to this not this, ठीक है। कौन, हाँ एरो फंक्शन अभी पढ़ा ही नहीं है ना,
सर एरो फंक्शन है, अभी आप बार बार इक्वल्स लगा रहे हैं, आपको क्या आदत है
उनकी आदत हुई थी,
अच्छी
वो बहुत मजे की चीज है भाई।
तो लिखने में भी
हाँ सबमिट डेटा, और यहाँ पर मैंने फंक्शन को कॉल कर दिया ऑन क्लिक। यहां तक किसी को इशू है तो वो बता दे, यहां तक सबको क्लियर है। बटन क्लिक कर रहा हूं, वैल्यू जो कंसोल में वो आ रही है। एक फंक्शन बनाया है, उसको बटन क्लिक पे क्लिक पे कॉल किया है, ठीक है। आगे बढ़ जाए,
टेस्टिंग में सर नंबर क्यों चल रहे थे? बारह तक नंबर चल रहे हैं।
ये देखो ना, सबमिट पे क्लिक कर रहा हूँ,
अच्छा, आप जितने नंबर क्लिक करें उतने नंबर।
उतनी दफा नंबर आते हैं कि भाई इतनी दफा इसमें क्लिक। मैंने बोला input E L dot value, save किया, सही है। A H M E D आ गया भाई। ये है हमारा यूजर इनपुट। असल में प्रॉम्प्ट से हम कुछ नहीं लेंगे आइंदा, ये हमारा काम करेगा, प्रॉम्प्ट से लेना देना खत्म।
सर यूज नहीं करते वो भी काम
हाँ वो you basics जो होते हैं ना उनके लिए होता है। आप हमेशा कभी यूजर को प्रॉम्प्ट नहीं दोगे, आप उसको अच्छा सा फॉर्म रेडी करके दोगे कि इसमें लिखो।
अब बड़ा हो
अब वो बार बार प्रॉम्प्ट ही देखता रहेगा, बोले कितने आएंगे यार। <laughs>
लोड होगी, परेशान हो जाएगी। फॉर्म को खूबसूरत
अब फॉर्म अच्छा सा बना के दो कि बंदा भरते हुए भी खुश हो। अब वो लोड हो रहा है, अगला बोले कितने आएंगे।
इंटर करेगा बाबा वो फॉर्म ले आ रहा है।
इंटर
<laughs> यूजर यूजर इंटरफेस बहुत खराब हो जाएगा आपका, ठीक है। जितना मर्जी उसको आप अच्छा कर दो, ठीक है। मैं चाह रहा हूं कि जब तक कुछ भी ना लिखा हो तो वैल्यू सबमिट ना हो, सही है। आ जाओ, if अंदर ही तो ये चाहिए, input E L dot value, एक minute, input E L dot value dot, मैंने ट्रिम पढ़ाया आपको? नहीं पढ़ाया?
सर यहीं पर ही अगर हम डॉट इक्वल्स टू एम्प्टी डाल दें इससे भी हो जाएगा।
बिल्कुल वर्क करे। चलो पहले वो कर लेते हैं,
dot value equals
dot value, चलो उसको भी छोड़ो, फॉल्स लगा दिया।
ऐसे।
अगर फॉल्स है तो ये प्रॉम्प्ट वाले भाई अलर्ट चला देते हैं, अलर्ट कुछ लिखो, सही है। और एल्स में हमें वो हमारा कंसोल दे दे, ठीक है। सेव किया और इसको रन करते हैं, ठीक है। कुछ प्रॉम्प्ट वाले भाई कुछ लिखो। <laughs> ये आपकी बेसिक वैलिडेशन हो गई। A H M E D ये आपके पास आ गया नहीं, सही है। और मैं चाह रहा हूँ उस
खाली स्ट्रिंग जो होती है सर,
जब तक उसमें वैल्यू भी ना हो सबमिट का बटन इनएक्टिव रहे।
ऐसा भी कर सकते हैं,
सर खाली स्ट्रिंग जो होती है वो फॉल्स होती है।
हाँ
खाली स्ट्रिंग
यस। खाली स्ट्रिंग नहीं लिखा मैंने, मैंने खाली स्ट्रिंग नहीं लिखा, मैंने आगे फॉल्स लगाया हुआ है।
छह वैल्यू, पांच छह वैल्यू,
अगर फॉल्स हो मतलब कुछ भी ना हो उसमें, एम्प्टी स्ट्रिंग फॉल्स होती है।
एम्प्टी स्ट्रिंग आ रही है, पांच छह वैल्यूज होती है जो फॉल्स होती है।
हाँ, एम्प्टी स्ट्रिंग होता है, जीरो होता है, फॉल्स होता है, नल होता है, अनडिफाइंड होता है। ये पांचों फॉल्स ही वैल्यूज हैं जावास्क्रिप्ट, ठीक है। ओके, मैं चाह रहा हूं कि ये जो अहमद है इसको भी बाद में कैंसिल किया जाए, ठीक है। तो मैंने किया इसको कॉपी, सही है, dot value is equal to this, save किया, एंटर। ये अलर्ट वाले भाई <laughs> सही है। और अली, हमारा फॉर्म भी एम्प्टी हो चुका है, सही है। आप फॉर्म जब भरोगे उसको एम्प्टी भी करवाओगे, ऐसा नहीं होगा कि फॉर्म तुम्हारे सारे भरे रहेंगे तो तुम आगे पे आगे बढ़ते जाओगे। फॉर्म सारे आपका टास्क कंप्लीट होने के बाद उसको एम्प्टी करवाना जरूरी है, ठीक है।
सर कॉन्टैक्ट फॉर्म क्यों ले रहा हूँ? कॉन्टैक्ट फॉर्म क्यों ले रहा हूँ?
यस, बिल्कुल करवाएंगे। आपका फॉर्म जब कंप्लीट, जैसी आपका सारा प्रोसेस जब कंप्लीट होगा ना तो चीजें भरी नहीं रहेंगी, चीजें खाली करवानी जरूरी है। ओके, हम
सर अगर हम चाह रहे हैं कि इनपुट मतलब तीन चार इनपुट को एक साथ सबमिट करें
हाँ
एक ही बटन
तो वो वहाँ पे लगाएंगे, फंक्शन लगाएंगे,
एक और इनपुट लगा लेते हैं।
वो तो ऑन के लेके वहाँ पे फंक्शन दे देंगे।
फंक्शन एक
यस, एक और इनपुट देते हैं। मैंने इसको कॉपी किया, फर्स्ट नेम लास्ट नेम दे देते हैं, F I R S T first name, F I R S T first name, और ये आपका फर्स्ट नेम हो गया। Last name, last name, last name, save किया। हमारे पास बी आर स्लैश लगाना पड़ेगा क्योंकि these are inline elements. Save. <laughs> सही है, enter your first name, enter your last name. ठीक है, फर्स्ट नेम कॉपी करा और मैं आया var first name E L। आपको वेरिएबल्स नेम जब भी काम करोगे ना तो रेलेवेंट रखने हैं। First name E L stand for first name का एलिमेंट, ठीक है। और यहाँ पे दे दी उसकी आईडी, इसी को कॉपी करके नीचे लाते हैं। Last name E L, last name यही था, नहीं ये नहीं था, यही था बल्कि, फिर भी कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, ओके। आ, अब मैंने क्या किया, अब मैं थोड़ा सा चीजें डिफरेंट करूंगा। हम्म
नेस्टेड लग जाएगा।
सर वो ट्रिम पड़ा है ना।
वो पढ़ाता हूँ भी।
इंशाअल्लाह।
ओके सही है। देखो ये क्या कर रहा है, आपकी पहली वैल्यू अगर कुछ नहीं हो तो ये चलेगा। मैंने लगा दिया और जो कि मेरा यूं है आपका यूं है, सही है। और इनपुट ई एल नहीं, first first name E L, और यहाँ पे मैंने बोला last name E L dot value, ये भी अगर फॉल्स हो तो अलर्ट चल जाए, कुछ लिखो, सही है।
first
ये अगर आपको बता रहा हूँ कि इसमें केवल तो फिर नेस्टेड
हाँ
तो नेस्टेड if लगेगी।
लगेगी।
हाँ फिर लगेगा, फिर लगेगा, सही है। और अलर्ट में मैंने बोला कि console dot log first name comma,
Tactics.
अच्छा हाँ वो पढ़ा दिया ना मैंने, console dot log last name last name E L dot value, copy dot value is equal to this, copy first name last name, save, और अब इसको रेंडर करते हैं, सही है प्रॉम्प्ट वाले भाई, <laughs> सही है। अब दूसरे में, पहले में लिखूंगा, अब दूसरे में नहीं लिखूंगा, तो क्या आना चाहिए, तब भी यही आना चाहिए, क्योंकि या आपको क्या करता है, ये हो या ये हो, A H M E D कुछ लिखो, सही है।
कुछ लिखो।
First name last name and form clear. आपकी मार्कशीट इससे बड़ी जबरदस्त किस्म की बन सकती है, जो भाई मार्कशीट बनाना चाहें तो, <laughs> सही है। ओके एक और चीज देख लेते हैं, वो है, इसी को कॉपी किया, सिलेक्ट डेट, ठीक है, डीओबी और आईडी है डीओबी, डीओबी। सेव किया,
सर टाइप टेक्स्ट ही रहेगा।
टाइप टेक्स्ट नहीं रहेगा, ये अच्छा सवाल था, डेट, ठीक है, सेव किया, जाके देखते हैं कि सही है, उसने हमें इनपुट टाइप बता, इनपुट एक बना के दे दिया जिससे हम लेकर आएंगे डेट। आपको कभी फ्रंट एंड से मतलब कि यूजर से जब भी डेट लेनी होगी तो आप ऐसे लोगे, ठीक है, ओके। इसकी वैल्यू को कैसे लेकर आएंगे, सेम तरीका करते हैं, var D O B E L is equal to document dot get element by I D D O B D O B E L dot value, अगर हो फॉल्स, सही है,
सर ये आपने हर एक के साथ फॉल्स लगाया हुआ है, अगर हम सिर्फ स्टार्टिंग में एक जगह लगाते हैं तब भी वर्क करेगा ना?
हाँ, नहीं नहीं,
अगर हम बीच में डबल एंड लगा।
वो क्यों लगाएंगे पहले तो वो बताओ क्यों लगाएंगे। एंड हमेशा तब लगाएंगे जैसे सपोज करो तुम कह रहे हो फर्स्ट नेम में ये आए और लास्ट नेम में भी ये आए, इधर भी ये आए इधर भी ये आए, तो लगाएंगे एंड। तुम बोलो ये भी आए और ये भी आए तो फिर और आ जाएगा।
एंड में दो चीजें ट्रू होनी चाहिए और
यस, एक चीज ट्रू होनी चाहिए, सही। और में आप एंड में आप एक किस्म की डबल कंडीशन लगाओगे, first name equal to Ahmed एक condition, last name equal to Ali दो कंडीशन, ये आए ये भी आए, तब dot value
sir वहां से चेंज करें।
is equal to this.
Sir this जो हमसे बेसिकली आउटपुट ले रहा है
क्या दे रहा है?
This
ये ये
line number seventy five से ऊपर वाली
सेवेंटी फोर
सही जवाब कॉमन है ना, आठ को करें आप
क्लियर कर।
एम्प्टी करवा रहा हूँ
जी।
आपके फॉर्म को, यही तो एम्प्टी कर रहा है
मतलब जो हमारा फॉर्म जब कंसोल पे जब नाम लेके आ रहा है
इसकी मदद। नहीं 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 एक मिनट, इसको मैं हटा देता हूँ।
नहीं, sixty eight sixty nine seventy
console, हाँ ये जो sixty eight sixty nine seventy इसकी मदद से आ रहा है कंसोल पे। ये नीचे वाला क्यों कर रहा है? अब नहीं कर रहा, मैं इसको हटा रहा हूँ, ठीक है।
form clear
अब देखते हैं क्या आता है। सेव किया, ओके, इतना सही है,
कुछ लिखो।
कॉपी, ठीक है, ओके। अब मैंने इस पे कर दिया क्लिक, उसने मुझे कैलेंडर खोल के दे दिया, जैसा मर्जी जहां का मर्जी आप डेट उठाओ उसको ले आओ, ठीक है, ओके। राइट now मैं कर देता हूँ ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर, सही है। Now date selected, submit करा, सब कुछ मेरे पास आ गया, लेकिन फॉर्म एम्प्टी नहीं हुआ। वो जो हम एम्प्टी करा रहे थे वो इसके लिए कर रहे थे, ठीक है। थोड़ा सा कोड नीट एंड क्लीन करते हैं, कैसे करेंगे, मैं आया, बाकी सब कुछ बिल्कुल सही है, कोई मसले वाली बात नहीं है। इनको मैंने किया एक copy, function clear all, no parameters required, इधर कंट्रोल we, और सब कुछ क्लियर हो तो क्लियर ऑल चला दो, जबरदस्त,
ये सब हटा दें।
सब हटा दिया, सही है, क्लियर हुआ। क्या किया मैंने, एक फंक्शन बनाया क्लियर ऑल का, वो सिर्फ क्या करेगा, फॉर्म क्लियर करेगा, और जब हमारा रिक्वायर्ड आ गया तो उस फंक्शन को कॉल कर दिया, सेव किया, सही है, फंक्शन भी क्लियर हो गया, डेटा भी हमारे पास आ गया।
जी सर। सर हम ये वहाँ भी चला सकते हैं ना ऑन क्लिक के बाद?
बिल्कुल चला सकते हैं, बिल्कुल चला सकते हैं, बिल्कुल वहां गिरेगा, बिल्कुल वहां गिरेगा,
मतलब जैसे मेरा सबमिट
अगर हम यहीं पे टेबल बना के उसके अंदर लेना चाह रहे हैं वापस डेटा,
बिल्कुल आएगा।
कैसे लेंगे?
वो कैसे लेंगे, यानी कि तुम चाह रहे हो इधर ही आए,
मतलब यहाँ से फिर जावास्क्रिप्ट में जा रहा है, कोई इसको देंगे यहाँ से वो डेटा उठाया टेबल
सही है, स्क्रीन पे दिख रहा है ना सबको? ओके हाँ ठीक है, ये वाला काम करते हैं।
डेटाबेस वाला।
नहीं नहीं
टेबल बनाएंगे।
H T M L H T M L में प्रिंट कराते हैं, ठीक है, क्योंकि हम कंसोल पे हैं अभी तक। मैंने यहाँ पे ले लिया एक और डिव और यहाँ पे ले लिया एक एच वन, सही है। एच वन, अगर मैं इसके अंदर दूं span H E L L O, सही है, ओके गुड है। यहाँ मैंने ले लिया F I R first name, ठीक है, इसी को मैंने किया copy copy last name last name और your D dot O dot B, सही है। Empty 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 save किया और ये रहा हमारा कॉलन कॉलन, ठीक है। थोड़ा सा इसको और इससे क्लियर है। I D is equal to first name
down कर।
first name place show first name show first name, copy किया, paste, show last name, show D O B, clear है। तीन एक वेरी तीन मैंने H one H T M L के एलिमेंट्स बनाए हैं, उनके अंदर एच वन के अंदर हम स्पान रख सकते हैं, क्यों? क्योंकि स्पान एक इनलाइन एलिमेंट है, सही है। तो फर्स्ट नेम मैंने एच वन में रखा है और अंदर एक स्पान रखा हुआ है, उसमें आईडी दी हुई है, ठीक है। इन तीनों को मंगवा लेते हैं, कॉपी किया, सेव और आ गए इधर।
अगर हम सर एच वन को I D दें अलग अलग
तो भी चलेगा, तो भी चलेगा। इशू क्या आएगा वो अभी बताता हूँ, ठीक है। Var show first name is equal to document dot get element by I D show first name, copy show last name show D O B, show last name show D O B, O B last छोटा है, ठीक है। इतना सब तो सबको क्लियर है क्या किया है अभी तक मैंने? ओके। जब आपके पास एक दफा पहले एक काम करते हैं, इस फंक्शन को दोबारा चला के देख लेते हैं कि कंसोल तक हमारी वैल्यू आ रही है, सही है, बिल्कुल सेट है, ठीक। अब मुझे प्रिंट करवाना है जो भी मेरा जावास्क्रिप्ट का कंटेंट है किसमें, एच टी एम एल में, ठीक है। उसके लिए आपके पास बिल्ट इन मेथड्स हैं जावास्क्रिप्ट के, जो आपका जावास्क्रिप्ट का कंटेंट पकड़ के एच टी एम एल में लिखेंगे, ठीक है। Show first name dot inner H T M L, ठीक है। इनर एच टी एम एल उस टैग के अंदर जिसकी आईडी को आपने पकड़ा हुआ है, हमने शो फर्स्ट नेम लिखा, that means ये वाला शो फर्स्ट नेम, ये वाला शो फर्स्ट नेम, क्लियर है। Dot inner H T M L is equal to first name E L dot value, show last name dot inner H T M L is equal to last name E L dot value, ठीक है। इधर देखते हैं, इधर हो सकता है कोई मसला हो, वो अभी हम देख लेंगे। Show D O B dot inner H T M L is equal to D O B E L dot value. Save किया और इस फंक्शन को रन करते हैं।
तो ऐसे है।
हम्म आ गया आपका एच टी एम एल जो था जावास्क्रिप्ट से अब एच टी एम एल में आया है, ठीक है। ये आपका एक बड़ा काम है। इतना काम अगर आ गया है और प्रॉपर तौर पर आता है तो हाँ कुछ ना कुछ आता है, मिड लेवल तक का काम आता है। यस सही है। इतना काम आता है ना तो मिड लेवल तक का मार्केट का काम आता है कि ये चीजें कैसे हो रही हैं, फंक्शंस कैसे चल रहे हैं, डेट्स कैसे चल रही हैं, मैच के फंक्शंस कैसे, कुछ कुछ सही है। तो हाँ उसके लिए और पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो एच टी एम एल से डेटा आपने पहले गेट किया, ठीक है। अच्छा आप जो बोल रहे थे डायरेक्ट एच टी एम एल की अगर हम ये वाली आईडी उठा लें तो फर्स्ट नेम कैसे लिखते हैं, वो फर्स्ट नेम को ओवरराइट कर देता। चलो हम एक काम करते हैं, मैंने ये आईडी उठाई और यहाँ से इसको एक्स करके मैंने इसको यहाँ रख दिया और स्पान को मैंने खत्म कर दिया। अब बताओ क्या आएगा। सेव किया, रिफ्रेश, ठीक है। आओ मोहम्मद,
तो एच वन के अंदर ही लिख देगा सर।
समझे?
तो बैकटिक्स लगा के
उसने आपका जो एच वन का लिखा हुआ था उसको ओवरराइट कर दिया, क्योंकि जावास्क्रिप्ट ने जब देखा अपडेटेड वैल्यू मेरे पास है तो पुरानी रिमूव्ड, अब ये है।
तो वैसे खाली था।
यस, स्पान तो वैसे ही खाली था तो उसने स्पान वाली जगह को फिल करा है। नहीं नहीं फिर भी वो खत्म हो जाएगा। हाँ वो नहीं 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 फिर भी नहीं होगा। बैकटिक्स आपका जावास्क्रिप्ट में वर्क करेगा, एच टी एम एल में वर्क नहीं करेगा। ओके हम्म
एच टी एम एल भी रहा है और जावास्क्रिप्ट भी रहा है,
ये यही तो किया है हमने एच टी एम एल का, हमारे पास ये तो है ही, स्पैन लगाना पड़ेगा।
तो आपने एच वन लगाना।
reading form values हो गई है हमारी। ओके
सर आप क्या कहते हैं फॉर्म में लगाना है, लेकिन फॉर्म लगा।
हाँ नहीं लगाएंगे, लेकिन हम यूज नहीं करेंगे, हम डिव यूज करेंगे। इन्होंने बिल्कुल इसी तरह, बस ये कि वेरिएबल में नहीं रखा, get element by I D dot value double triple equal to empty string है तो भाई अलर्ट दिखा दो प्रॉम्प्ट वाले भाई को।
मशहूर हो।
और फिर ऐसे भी कर सकते हो जैसे इसने मैंने किया है, एक एक वेरिएबल में ऐसा रख दिया, डॉट वैल्यू करके पूरा सेव करा दो, जैसे आपका दिल करे, हर चीज पॉसिबल है। बस सिंटैक्स आप जो लिख रहे हो ना वो सही होना चाहिए।
Setting field values, okay, setting field values, setting values नहीं, कुछ नहीं इसमें। तो यूजर है, हाँ स्विच केस पढ़ेंगे थोड़ा सा, उससे रिलेटेड एक टॉपिक आगे है ना, उसको आने दो, उसके साथ पढ़ेंगे।
सर टिम्बर बता रहे थे।
ट्रिम का बता रहा था मैं, सेव किया,